स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishantज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं Nitin उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो में। मित्रों, बहुत ही दिनों से आप इंतजार कर रहे थे कि आपके डीएलएड second Semester की परीक्षाएं कब तक होंगी। मैंने जो ग्रुप बनाया है उस ग्रुप में दिनों रात यही चर्चा चल रही थी कि भैया एग्जाम कब तक होगा। मैंने आपको बताया था कि 9 से 15 दिसंबर के बीच आपकी परीक्षाएं हो सकती हैं। आप इसी को टारगेट मानते हुए अपनी परीक्षाओं की तैयारी करिएगा। आप लोगों ने उम्मीद है कि आपने मेरे बातों पर भरोसा किया होगा और आपने तैयारी भी ऐसे ही किया होगा। और आज आपके सामने जो है कुछ लोगों ने कहा कि यह ऑफिशियल नहीं है, ऐसा है वैसा है, तो बिल्कुल मैं आपको बता दूं 100% सत्य है कि आपकी परीक्षा जो है मित्रों चतुर्थ सेमेस्टर और द्वितीय सेमेस्टर की परीक्षाएं साथ में हो रही है। तो मुझे विशेष करके चतुर्थ सेमेस्टर से तो मतलब है नहीं, क्योंकि चतुर्थ सेमेस्टर का कोई बच्चा हमसे जुड़ा नहीं है। द्वितीय सेमेस्टर का हर एक बच्चा हमसे जुड़ा हुआ है। डीएलएड 2021 बैच हमारे साथ है। तो आप सभी लोगों की परीक्षाएं जो है 19 दिसंबर से 21 दिसंबर के बीच होंगी। तीन दिन में ही आपकी परीक्षाएं संपादित की जाएंगी। तो विशेष करके आप लोगों से एक विशेष आग्रह है कि आप सभी लोग चाहे जहां हैं, चाहे जिस भी, अ, अ, क्राइटेरिया में है, चाहे जिस कंडीशन में है, आप अपनी पढ़ाई को ईमानदारी से स्टार्ट कर दीजिए। आज जो है 3 तारीख हो चुका है ना, आज 3 तारीख हो चुका है, अ, 3 है कि 4 है, 4 तारीख है, नहीं शायद आज 3 ही तारीख है। अ, जो भी तारीख है आपके पास मात्र 15 दिन का समय है। आप ईमानदारी से लग जाइए पढ़ाई पर, अगर आपने अभी तक नहीं लगा है, है ना। तो कुछ आपके टॉपिक हैं जिस पर मैं चर्चा करूंगा। अ, और कुछ लोग ने कहा कि भैया आप मैराथन क्लास दे दीजिए, अ, वर्तमान भारतीय समाज प्रारंभिक शिक्षा का, अ, प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयासों का, इस पर जो है आप मैराथन क्लास दे दीजिए। मित्रों, मेरे मैराथन क्लास से अब आपका कोई भी भला नहीं होने वाला है, मैं आपको क्लियर बता रहा हूँ। अगर आप डीएलएड के लिए, है ना, कुछ बच्चे कहते हैं कि आप बहुत ज़्यादा बोल देते हैं, अगर आप डीएलएड के लिए मैराथन क्लास यूट्यूब पर ढूंढ रहे हैं, है ना, अगर आप डीएलएड के लिए मैराथन क्लास यूट्यूब पर ढूंढ रहे हैं तो आपकी यह बहुत बड़ी गलती होगी, है ना, आपकी बहुत बड़ी गलती होगी, क्योंकि पास, क्योंकि आपके पास सीरीज है, आपके पास हमारे नोट्स हैं, जो भी चीज़ें मैं अपनी तरफ से दे पाया आपको देने का प्रयास किया, है ना, तो जो भी चीज़ें हो सकती थी मैंने किया आपके लिए। तो आप सभी लोग अगर मैराथन क्लास खोज रहे हैं यूट्यूब पर तो निश्चित तौर पे आप अपने साथ धोखा कर रहे हैं, आप अपने भविष्य के साथ धोखा कर रहे हैं, है ना। चलिए आगे बात करते हैं, आपके कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। सबसे पहली बात, किस दिन कौन सा पेपर होगा। मित्रों, अभी जो, अ, किस दिन कौन सा पेपर होगा इसके बारे में जो है अभी डी-, अ, जानकारी नहीं है, ठीक है। अभी जो पीडीएफ आपके सामने है उस पीडीएफ में इसकी जानकारी नहीं है। टेलीग्राम चैनल पर जो है, टेलीग्राम ग्रुप और चैनल दोनों पर मैंने पीडीएफ डाल दिया है, अभी इसकी जानकारी नहीं है, है ना, किस दिन कौन सा पेपर है।
लेकिन बहुत जल्द आपके बीच जानकारी आ जाएगी। आपके विद्यालय वाले आपके ग्रुप वगैरह जो बनाए होंगे उसमें जानकारी दे देंगे। हम भी टेलीग्राम ग्रुप पर जो है इसकी जानकारी दे देंगे। टेलीग्राम ग्रुप और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, हमारे नोट्स second Semester के जो चार पांच विषय के मैंने नोट्स दिए हैं, आप उन नोट्स को भी खरीदने के लिए पेड बैच है, टेलीग्राम चैनल है, उस चैनल को ज्वाइन करने के लिए आप जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप वहां से उसे ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, कुछ लोग बोलेंगे कि आप अपना प्रमोशन करते हैं। मित्रों जो भी है, जैसे भी हो, जितना भी आप बोलेंगे मुझे सब कुछ बर्दाश्त है। आप बेहतर करिए अपने जीवन में। ऐसा नहीं है कि नोट्स नहीं खरीदेंगे तो आपका कुछ नहीं होगा, फिर भी आपका होगा। ईमानदारी से बस पढ़ाई करिए। आगे बात करते हैं, तैयारी को धार बनाए रखने के लिए सेल्फ स्टडी आपको करना है। निश्चित तौर पे आपको सेल्फ स्टडी पर ही फोकस करना है। अगर आप अगर आप जो है इधर उधर यूट्यूब पर जो है छोटा छोटा पाँच पाँच तीन तीन चार चार मिनट का वीडियो देखेंगे तो आप अपना घाटा करेंगे। आपको सेल्फ स्टडी अब करनी है। पंद्रह दिन डीएलएड को आप हल्के में मत लीजिएगा, मेरी बात पर यकीन मानिएगा। अगर आप किसी भी सेमेस्टर में आप पीछे चले जाते हैं, ध्यान से सुनिएगा, किसी भी सेमेस्टर में आपका बैक लग जाता है तो निश्चित तौर पर आप आने वाली भर्ती में शामिल नहीं हो पाएंगे, इस बात की गारंटी है। आप शामिल नहीं हो पाएंगे। अगर आपका एक भी पेपर में बैक लग गया है ना, एक भी पेपर में बैक लग गया तो आप शामिल होने वाले अगली वैकेंसी में नहीं है। इसी वजह से मैं कह रहा हूं कि हल्के में मत लीजिएगा, गलती मत करिएगा। एक भी परसेंट अगर आपकी गलती हो गई ना तो आप शामिल नहीं हो पाएंगे। उसके बाद अगली जो वैकेंसी आएगी तो उसमें से शामिल होंगे ही नहीं, उसके बाद वाली वैकेंसी में शामिल होंगे कि नहीं होंगे कोई गारंटी नहीं है। कारण क्या है? कारण यह है कि आने वाले समय में जानते हैं आपसे बेहतर बच्चा आने वाला है आगे, है ना, उसके गुणांक भी बेहतरीन होंगे और आपसे, आपके माइंड से भी बेहतर बच्चा आगे आएगा, क्योंकि धीरे धीरे माइंड जो है बढ़ रहा है बच्चों का। पहले वाले लोगों से देखिए, आज वाले बच्चों से कंपेयर करिए, आज वाला बच्चा बेहतरीन है, है ना। तो अपने आप को, अपने समय को अगर पाना है तो समय के साथ चलना पड़ेगा और गलती ये मत करिएगा कि डीएलएड आसान है, है ना, ये गलती मत करिएगा। पिछली बार ऐसे कई लोगों ने गलती किया था, पैंतीस हजार बच्चा फेल हुआ था। आज वो स्क्रूटनी का रिजल्ट ढूंढ रहा है, आज वो सेमेस्टर बैक हो बैक हो गया। भैया हमारी बातें ईमानदारी से फॉलो करिएगा। आगे बात करते हैं रामबाण फार्मूला परीक्षा पास करने के लिए क्या है। सबसे सबसे रामबाण फार्मूला जो मैं आपको बताने वाला हूं डीएलएड की परीक्षा को पास करने के लिए, यही रामबाण फार्मूला होता है। आपने अभी तक कौन सी सीरीज पढ़ी, कैसा पढ़ा, क्या पढ़ा, कोई दिक्कत नहीं, कोई मतलब हमें नहीं है। आप जो भी चीज़ें पढ़ते हैं, जैसे सीरीज आप पढ़ते हैं, है ना, जैसे आप सीरीज पढ़ते हैं, है ना, कोई भी आप सीरीज पढ़ रहे हैं, सीरीज में सारी चीज़ें वहीं से आती है, बेसिक चीज़ें होती हैं। निश्चित तौर पे आप अगर प्रतियोगी परीक्षार्थी तो आप सब कुछ जानते होंगे, मुझे पता है। सीरीज आप पढ़ रहे हैं, आपके पास सात विषय है। कितने विषय हैं मैं यहाँ पे मिटा देता हूँ, मैं आपको बताता हूँ फार्मूला क्या है, है ना। आपके पास सात विषय है, ठीक है, आपके पास सात विषय है। आपको सातों विषयों को, सातों विषय को एक बार, ठीक है, एक बार पूरा करना है, एक बार पूरा करना है।
ठीक है, अब कैसे कैसे आप पंद्रह दिन का टारगेट बनाइएगा, कैसे कैसे आप पंद्रह दिन में सातों विषय को पूरा करिएगा। देखिए, जैसे कि हमारे साथ के बच्चे लोग तैयारी करते थे, आप भी हमारे ही मतलब कि आज के ही बैच के हैं, आज के ही क्षेत्र के हैं, आज के ही समाज के हैं, तो निश्चित तौर पे आप भी स्मार्ट वर्क करने का प्रयास करिए, है ना। बच्चे स्मार्ट वर्क कर रहे हैं, हार्ड वर्क की जरूरत नहीं है। आपको स्मार्ट वर्क कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ, है ना। दो सब्जेक्ट आपको एक दिन में पकड़ना है, दो सब्जेक्ट, दो सब्जेक्ट आपको एक दिन में पकड़ना है। अब मैं आपको बता दूं, घंटा आपको नहीं देखना है। अब कुछ लोग कहेंगे भैया कितना घंटा आप पढ़ें, तो अब आपको घंटा नहीं देखना है, दो सब्जेक्ट आपको एक दिन में पकड़ना है, है ना। दो सब्जेक्ट को पूरा करना है, पूरा करना है। अब कुछ लोग कहेंगे दो घंटे में पूरा होगा, चार घंटे में पूरा होगा, पाँच घंटे में पूरा होगा। मैं कहता हूं आठ घंटे लग जाए तो आपको एक बार रीडिंग करनी है, याद करने का प्रयास नहीं करना, एक बार रीडिंग करनी है, है ना। और रीडिंग ऐसी करनी है जो चीज़ें आपको नहीं आती है उसे जो है आप एक अ, पेपर, पेन पेपर लेकर के बैठिए, कॉपी कलम लेकर के बैठिएगा, उस पर लिख लीजिएगा। जो जैसे वर्तमान भारतीय समाज एवं प्रारंभिक शिक्षा में कुछ चीज़ें हैं, कुछ सन है, कुछ वगैरह ऐसी चीज़ें आपको नहीं आती हैं, तो उन चीज़ों को लिखने का प्रयास करिए, उसे लिख लीजिए। बाकी मेरा कहना मानिएगा, दो सब्जेक्ट आपको एक दिन में पूरा करना, ऐसा नहीं है कि पूरा नहीं होता है तो अगले दिन मतलब आप डिमोटिवेट हो जाइए। दो सब्जेक्ट अगर एक दिन में नहीं पूरा होता है, दो दिन में पूरा करिए, लेकिन दो सब्जेक्ट को साथ लेकर के चलिए। एक दिन में सातों सब्जेक्ट पढ़ने का प्रयास मत करिए। अब वो समय नहीं है कि दो दो, दो दो पेज जो है सातों पे, सातों पेपर का पढ़ेंगे तो होगा। आपको टारगेट करके पढ़ना है। दो पेपर पढ़िए, एक दिन में पढ़िए या दो दिन में कंप्लीट कर दीजिए, है ना। उसके बाद पुनः जो है आगे फिर दो पेपर ले लीजिए, फिर, फिर दो पेपर ले लीजिए। इस तरीके से आपको सातों पेपर कंप्लीट करने हैं। कुछ लोग कहेंगे भैया मैथ, मैथ, मैथ ज़्यादा दिक्कत मुझे दे रही है, कुछ लोगों के लिए उसके बाद इंग्लिश ज़्यादा दिक्कत दे रही है। जो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम दे रही है, है ना, जो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम दे रही है, कुछ लोग कहते हैं, मैंने सुना है, हमारे, हमारे हमसे ही बात करते हैं, भैया मुझे अंग्रेजी बिल्कुल नहीं आती है, किसी तरीके से मैं ऐसा पढ़ लूँ कि बारह नंबर आ जाए, आपका आशीर्वाद मिल जाए, केवल बारह नंबर आ जाए। तो मैं आपको बता दूँ, बारह नंबर के लिए आपको पढ़ाई नहीं करनी है, है ना। जो विषय आपका कमज़ोर है आपको उस पर ज़्यादा मेहनत करनी है, ज़्यादा फोकस करनी है, क्योंकि कमज़ोर विषय आपको अगर बैक लगा देगा तो आप बहुत पीछे चले जाएंगे। मैं पचास बार बोल चुका हूं इस बात को, है ना। दो दो पेपर आपको लेकर पढ़नी है, है ना। और दूसरी बात, मैं ये बात जो है आपकी परीक्षा से कुछ दिन पहले बताऊंगा, एक प्रॉपर मैं वीडियो बनाऊंगा, इस तरीके से आपको पढ़ना है। अब आपको घंटा नहीं देखना है, है ना, लगातार ऐसे पढ़ाई करनी है। और आपको जो है पेपर में कैसे करना है, पेपर में कैसे लिखना है, आपको पास होने के लिए नहीं पढ़ना है, इस बात को ध्यान रखिएगा। पास होने के लिए नहीं पढ़ना है, आपको पढ़ना है पूरे के पूरे सिलेबस को कवर करने के लिए। जब आप पूरे के पूरे सिलेबस को कवर करेंगे तभी जाकर के आप अपने आप में कॉन्फिडेंस ला पाएंगे। पास होने के लिए पढ़ेंगे तो पक्का फेल हो जाएंगे, क्योंकि ये बीटीसी डीएलएड है, आप बीएड में कोई बच्चा नहीं फेल होता है, क्योंकि वहां पे फैक्चुअल जानकारी नहीं होती है, केवल लिखना पड़ता है, बच्चे लिख देते हैं, नंबर मिल जाता है, लोग सत्तर पचहत्तर अस्सी परसेंट पा जाते हैं। लेकिन यहाँ पे फैक्चुअल जानकारी होती है, आपको आएगा तो लिखेंगे, नंबर एक नंबर मिलेगा, नहीं आ रहा है तो बाबा आदम के ज़माने का कोई कहानी लिखेंगे तो एक भी नंबर आपको नहीं मिलने वाला है, है ना। पास होने के लिए नहीं पढ़ना है, पहली बात। दूसरी बात आपको जो है, जैसे कि आप पेपर से पहले मैं बताऊंगा, पेपर में आपको लिखने के लिए, पेपर लिखने के लिए, है ना, पेपर लिखने के लिए जैसे फर्स्ट सेमेस्टर में आपने जो गलतियां किया है, आपने फर्स्ट सेमेस्टर में जानते हैं क्या गलती की है, आपने गलतियां क्या किया है, आपने गलतियां किया है कि आपने जो है अपने योग्यता का परिचय दिया है। किसका परिचय दिया है? अपनी योग्यता का आपने परिचय दिया है। इसमें आपको अपनी योग्यता का परिचय नहीं देना पड़ता है। आपको कितना आता है यह जरूरी नहीं है, मुझे कितना आता है यह आपके लिए आवश्यक नहीं। जैसे मैं टीचर हूं, आप हमारे आ, मतलब कि बच्चे हैं, मुझे कितना आता है आपसे मतलब नहीं होना चाहिए। मैं कितने बेहतरीन तरीके से आपको समझा पा रहा हूं, ये मेरे अंदर का गुण है और यही मेरा जो है शिक्षक का गुण यही होता है। आप एक प्रशिक्षु हैं, आप क्या है, एक प्रशिक्षु हैं, ट्रेनिंग ले रहे हैं, ट्रेनिंग का पेपर ऐसे ही देना पड़ता है, चाहे जिसका आप ट्रेनिंग दे रहे हो, है ना। ट्रेनिंग का पेपर ऐसे ही देना पड़ता है। बहुत आसान आसान सवाल आते हैं, ऐसा लिखें, है ना, ऐसा लिखें कि आप जैसे बच्चों को पढ़ा रहे हैं, ठीक है, आप जैसे बच्चों को पढ़ा रहे हैं, है ना। पूरा स्पष्ट तरीके से लिखने का प्रयास करिए। कोई भी चीज आपके सामने आ रही है उसे स्पष्ट लिखने का प्रयास करिए, घुमावदार बातें न लिखिए, मुहावरेदार बातें न लिखिए। मैथ का चाहे सेगमेंट हो, चाहे जिसका सेगमेंट हो, एक एक स्टेप को तोड़ करके आपको लिखना है। जितना सरल भाषा में आप लिख सकते हैं उतना लिखिए। कुछ लोग कहते हैं भैया मैंने सीरीज का भाषा नहीं लिखा इस वजह से नंबर कट गया। ऐसा नहीं होता है। आपने अपनी भाषा लिखा लेकिन कुछ कहानियां उसमें जोड़ दी, कहानियां आपको अपनी तरफ से नहीं जोड़ना है। फेल होने का कारण यह भी है, कुछ लोग कहते हैं भैया मुझे दो तीन नंबर नहीं आ रहा था, बना के लिख दिया। क्या बना के लिख दिया भाई? ये बना के लिखने वाला सेगमेंट नहीं है। मैं आपको बता दूं, जो भी जिस भी प्रश्न में आपने बनाकर अपना हवा में हवा में तीर चलाया ना, वो नंबर नहीं मिलता आपको। हवा में तीर चलाने का बीटीसी में नंबर नहीं मिलता है, आपके ग्रेजुएशन में नंबर मिलता है। बीएड भी एक ग्रेजुएशन डिग्री, वहां पर नंबर मिलता है। जितने प्रशिक्षण वाले कोर्स हैं वहां पे हवा में तीर चलाने पर बना के लिखने पर नंबर नहीं मिलता है, चाहे आप जो भी डिप्लोमा कोर्स कर रहे हैं। यही रामबाण फार्मूला है, आपको इसे करना है। परीक्षा से पहले मैं आपको जरूर बताऊंगा कैसे आपको पेपर लिखने हैं। पेपर लिखने का वैसे मैंने बताया है ना। सीटेट दिसंबर 2020 क्या इसके बीच फंस जाएगा? मैं आपको बता दूं 19 से 21 के बीच में है, है ना, 19 से 21 के बीच में है। जहां तक मुझे उम्मीद है एक पॉइंट फाइव परसेंट उम्मीद है कि आपका पेपर शुरू हो सकता है, ये वाला सीटेट का। कुछ लोग बता रहे हैं 16-17 तारीख से शुरू हो जाएगा, लेकिन मुझे लगता है कि अभी कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं आई है, है ना। एक फर्जी खबर जो है, फेक खबर टहल रही थी और शायद पाँच पॉइंट पाँच परसेंट मैं उम्मीद कर रहा हूं कि इतने जल्दी आपका पेपर सीटेट वाला शुरू हो जाएगा। सीटेट का पेपर आपके 20 के बाद ही शुरू होगा, ये जहां तक मुझे उम्मीद है 20 के बाद ही आपका पेपर शुरू होगा, है ना। तो आप टेंशन मत लीजिएगा। कुछ लोग कहते हैं कि बहुत जल्दी अगर एक, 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 एक दिन के अंतर में हमारा पेपर हो जाएगा तो आपके, अ, मतलब कि, अ, जो देवता है, इष्ट देवता इतने रुष्ट भी नहीं है कि एक दिन के अंदर आपका पेपर करा देंगे। बाकी आपको अभी यहाँ पे फोकस करनी है। कुछ लोग कहेंगे भैया मेरा दिमाग का ब्लास्ट हो रहा है, क्या कर, क्या पढ़े क्या ना पढ़े। अगर आप सीटेट की बेहतरीन तैयारी किए हुए हैं और डीएलएड की तैयारी नहीं कर रहे हैं तो आप गलती कर रहे हैं, है ना। मैं आपको, अ, एक विश्वास दिला रहा हूं, एक, अ, मतलब कि एक तरीके से आश्वस्त कर रहा हूं कि सीटेट आप अभी सीटेट देने के बाद डायरेक्ट आपकी नौकरी नहीं लगने वाली है। मेरी बातें मानिए, सीटेट देने के बाद डायरेक्ट आपकी नौकरी नहीं लगने वाली है। अभी आपको डीएलएड पास करना है, डीएलएड पास होने के बाद ही आपकी सीटेट की वैल्यू मानी जाएगी। अभी आपका किसी एक सब्जेक्ट में बैक लग गया तो सीटेट में 140 नंबर पाने का कोई मतलब नहीं निकलेगा, है ना। आप किसी को दिखाने के लिए 140 पाने का कोई औचित्य आपका नहीं निकलेगा अगर आप यहाँ को फेल हो जाते हैं, किसी सब्जेक्ट में आपका बैक लग जाता है। तो यहाँ पर अगर आप दिन भर में, दिन भर के 12 घंटे आप पढ़ाई करते हैं, वर्तमान में अगर आप 12 घंटे नहीं पढ़ रहे हैं ना, आपकी परीक्षा आपका सीटेट है, 12 घंटे आप नहीं पढ़ रहे हैं तो आप बहुत पीछे हैं भैया। ग्रुप में आकर के बच्चा डिस्कस करता है, आ, मतलब कि इश्क मोहब्बत की बातें शुरू हो जाती हैं, दो तीन लोग मिल जाते हैं, उसके बाद ठक ठकाठक शुरू। ये सब बहुत बड़ी आप गलती कर रहे हैं, बहुत पीछे आप जा रहे हैं। अपन मैंने आज एक कम्युनिटी पर पोस्ट डाला था, व्यस्त रहिए मस्त रहिए, व्यस्त रहिए स्वस्थ रहिए। व्यस्त होना आपके स्वस्थ, अच्छे स्वास्थ्य का परिचायक है। जितने ज़्यादा आप व्यस्त रहेंगे, व्यस्त होने का मतलब ये नहीं है किसी से मोबाइल पर व्यस्त हो जाइए, किसी से चैटिंग पे व्यस्त हो जाइए। व्यस्त होने का मतलब यह है कि आप अगर शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं तो उसमें व्यस्त रहिए, सोशल मीडिया से थोड़ा सा दूर रहिए। बाकी आपकी इच्छा, आप समझदार हैं, आप भावी कर्णधारों के कर्णधार बनने वाले हैं, आप सभी भावी शिक्षक हैं तो आप समझ रहे होंगे, है ना। सीटेट दिसंबर पॉइंट पाँच परसेंट उम्मीद है आपको पड़ेगा, है ना। बाकी अगर आपकी तैयारी बेहतरीन हो चुकी है, जहां से भी आप तैयारी कर रहे हैं बेहतरीन तरीके से तैयारी करिए, लेकिन इतना नहीं है कि अब आप इसमें ज़्यादा फोकस कर दीजिए, ये भूल जाइए। मैं बताऊं, सीटेट का पेपर अल्फ़ाबेटिकली होता है, पहले ए से होगा, तब बी से होगा, तब सी से होगा। अगर शुरुआत पेपर 19-20 से शुरू भी होता है, पहले ए नाम वालों का पेपर होता है, ठीक है, ए नाम वालों का। अगर आपका एन से, पी से, ओ से, जैसे मेरा नाम नितिन उपाध्याय है, तो अगर मैं पेपर दूंगा तो मेरा पेपर लास्ट तक जाएगा, लास्ट में जाएगा, ठीक है। एन है, यम है, किसी का, आ, मतलब कि डब्लू से नाम है, उसका पेपर लास्ट तक जाता है, ठीक है। इस तरीके से आपका पेपर चलता है, तो आपको टेंशन नहीं लेनी, जनवरी तक पेपर चलेगा, है ना। और, और मैं बता दूं, आपके तृतीय सेमेस्टर बहुत जल्द होगा, है ना। जैसे आप इसका पेपर दे के निकलेंगे, आपका पेपर जो है दिसंबर में हो जाएगा, तो आपका रिजल्ट जो है जनवरी लास्ट तक आ जाएगा। और आपका यह जो तृतीय सेमेस्टर का एग्जाम है, जहां तक मुझे जानकारी मिली है, ठीक है, अप्रैल के सेकेंड पंद्रह अप्रैल तक आपका पेपर होने की फुल चांस है, ठीक है। पंद्रह अप्रैल तक आपका पेपर होने का पूरा पूरा संभावना है और निश्चित तौर पे 15 अप्रैल तक आपका पेपर शुरू हो जाएगा तृतीय सेमेस्टर का। हाँ ठीक है। और यह पेपर जो है तृतीय सेमेस्टर का paper UP TET exam, UP TET exam होने के बाद ही होगा, ठीक है। बाकी अभी अभी कुछ लोग कहेंगे भैया UPTET Exam तो जून में होगा, कुछ लोग आपको जून बता रहे हैं, कुछ लोग कहीं कुछ बता रहे हैं, ऐसा नहीं है। जो मुझे जानकारी अभी मिली है ना, आपके तृतीय सेमेस्टर का पेपर अप्रैल में होगा और तृतीय देखिए पीएनपी ही टेट करवाएगी और पीएनपी ही आपका डीएलएड डीएलएड करवा रही है, है ना। एक समिति गठित की गई है UPTET पर, अधिसूचना वगैरह नो, नोटिस वगैरह, क्योंकि ऊपर से अभी आदेश नहीं आया है, लेकिन सारे को, कोरम जो है जो होते हैं उन्हें बनाने के लिए जो है समिति गठित कर दी गई है। अब वह जो है UPTET पर काम कर रहे हैं। आपका डीएलएड का second Semester का पेपर लेंगे, कॉपी जचवाएंगे, रिजल्ट देंगे। अब जैसे ही ये लोग पेपर ले लेते हैं उसके बाद एक अलग कमेटी काम करती है, वो अलग हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद UPTET पर ये लोग काम करेंगे। UPTET इतने जल्दी नहीं होने वाला है, फरवरी मार्च तक आपका होगा, ठीक है, मार्च तक UPTET होगा, है ना। अगर UPTET लेट होता है तो आपके इस सेमेस्टर पर भी फर्क पड़ जाएगा, है ना। अगर UPTET अप्रैल तक होगा तो आपका सेमेस्टर थोड़ा सा खसक खिसक जाएगा, है ना। लेकिन जहां तक जानकारी मिली है 15 अप्रैल तक आपका जो है डीएलएड सेमेस्टर तृतीय सेमेस्टर होने की संभावना, उससे पहले टेट की टेट करवाने की पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि इन्हें इन्हें जो है आगे वैकेंसी भी देनी है, क्योंकि आगे लोकसभा चुनाव है, है ना। तो क्या गणित है, कैसे है, उसके बारे में आपने जाना। आपको क्या करना है, आपको अब CTET अगर आप दे रहे हैं, CTET की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको ज़्यादा ध्यान वहां पे नहीं देना है। अब आपको डीएलएड की तरफ मुड़ जाना है। आप अगर एक भी सब्जेक्ट में बैक हो जाते हैं तो आपका पहला अवसर अंतिम अवसर होता है शिक्षक भर्ती में। एक बार गायब हो गए, 2015 बैच के बच्चों की बात बता रहे हैं, 2015 बैच का अगर किसी बच्चे का उनहत्तर हज़ार में उनके मौका मिला था 2015 में, एक बच्चा अगर 2019 मतलब उनहत्तर हज़ार में नौकरी नहीं पा पाया, अब समझ लीजिए उसके जीवन में कभी टीचर की नौकरी लिखी उखी नहीं है, क्योंकि उनहत्तर हज़ार में गुणांक कम था, किस तरीके से लोगों का हो गया वो एक अलग मैटर था। आज के समय में आप अपने इर्द गिर्द थोड़ा सा आंख उठा करके देख लीजिएगा, जिस तरीके से पहले गुणांक बनता था ना, जिस तरीके से पहले गुणांक बनता था, प्राइमरी टीचर की बात कर रहे हैं, सुपर टेट की, है ना, उनतीस तीस, उनतीस तीस इकतीस, इतने गुणांक के आसपास आपके इर्द गिर्द का हर एक बच्चा दिखाई दे रहा है। उनतीस तीस इकतीस, हर एक बच्चा इसी गुणांक के बीच का दिखाई दे रहा है। मान के चलिए, ईमानदारी से सोचिएगा अपने दिमाग में कितना तगड़ा कंपटीशन है। और अगर आपने एक मौका खो दिया ना, आगे आने वाले समय में जानते हैं यही यही गुणांक कितना चला जाएगा, छत्तीस सैंतीस अड़तीस, इतना गुणांक चला जाएगा। तो आप समझ लीजिए उनतीस तीस लेकर के छत्तीस सैंतीस अड़तीस वालों को बराबरी करने के लिए आपको सुपर टेट में 150 में 145 पाना पड़ेगा, तब तो कल्याण होगा, और इतना कोई पाएगा नहीं, है ना।
तो जैसे भी है ईमानदारी से पढ़ाई करिए, डीएलएड की तैयारी करिए, है ना। मेरे, मुझसे जो हो सकता है मैं करूंगा। कुछ बच, एक बच्ची ने कहा कि भैया मुझे मैथ का एक चैप्टर नहीं आता, उसने स्क्रीनशॉट दो दिन भेजा तो मैं उसके लिए एक वीडियो बना दूंगा, है ना। जो मेरे से हो सकता है मैं करूंगा, सीटेट के लिए भी करूंगा, इसके लिए भी करूंगा, अकेले कितना काम कर सकता हूं। बाकी आप सेल्फ स्टडी पर बहुत फोकस करिएगा, लगातार इधर उधर इधर उधर जा करके मैसेज वगैरह मत करिएगा। ए ए ए अगर आप यह करते हैं तो आप अपने साथ धोखा करेंगे, है ना। और चलिए वीडियो यही यही है, बाकी जितना भी गाइडेंस मार्गदर्शन हो सकता है मैं आपको दूंगा। शुभकामनाओं के साथ आज से आप तैयारी प्रारंभ कर दीजिए, ठीक है। आज से आप तैयारी प्रारंभ कर। कुछ बच्चे कह रहे थे हमारा हाई कोर्ट का एग्जाम है, इनका एग्जाम है, उनका एग्जाम है, तो अगर आपने शिक्षक बनने का कोई सपना देखा है आप लग सकते हैं। बाकी हाई कोर्ट में भी आपका एक सुनहरा अवसर है, आपको लगता है वहाँ भी आपका हो जाएगा तो आप कर सकते हैं, ईमानदारी से उसकी भी तैयारी करिए। जिस चीज़ में आपने समय दिया वो आपका कभी जाया नहीं जाएगा। मैं यूट्यूब पर अपना समय दे रहा हूँ तो कभी ये नहीं है कि जाया हो रहा है, कहीं ना कहीं मुझे सक्सेस मिल रही है, मैं आगे बढ़ रहा हूँ। आप देख ही रहे हैं परिणाम। जहाँ भी आप अपना समय खर्चा करेंगे, ईमानदारी से खर्चा करेंगे, आपको हंड्रेड परसेंट वहाँ पे जो है सकारात्मक परिणाम जरूर देखने को मिलेगा। मैं राजा तो नहीं हो गया हूँ यूट्यूब से, लेकिन कहीं ना कहीं सकारात्मकता मेरे अंदर है, हमारे ग्रोथ के अंदर सकारात्मकता देखने को मिलती है। केवल अनवरत प्रयास ही है जो आपको बेहतर कर सकती है, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।